यहाँ पर एम एन आर एक वेक्टर स्पेस है जिसमें सभी square matrix of order size n के आते हैं और एन की वैल्यू ग्रेटर देन टू है। डब्ल्यू इस वेक्टर स्पेस का सब स्पेस है और वो स्पैन हो रहा है आई ए ए स्क्वायर और यहाँ पर ये जो सारे एलिमेंट होंगे साइज एन के होंगे, यानी कि n by n matrices square matrices होंगे। हमें यहाँ पर W की डायमेंशन निकालनी है over R, vector field over R. तो हम ये जानते हैं कि सब स्पेस की जो डायमेंशन है वो वेक्टर स्पेस की डायमेंशन से एक्सीड नहीं कर सकती है, अदरवाइज वो उसका सब स्पेस नहीं रहेगा। कुछ हमारे पास स्टैंडर्ड डायमेंशन पता होती हैं, जैसे आर एन की जो डायमेंशन है वो एन होती है, M M by N matrices की जो डायमेंशन होती है ओवर are वो एम इंटू एन होती है। अगर स्क्वायर मैट्रिसेस ले लें ओवर are तो उसकी डायमेंशन एन स्क्वायर होती है और ये प्रीवियस का सबसीक्वेंस है। ऐसे ही डायमेंशन ऑफ पी एन इसकी क्या होती है, एन प्लस वन। हमारे पास ये कुछ स्टैंडर्ड हैं जिसके डायरेक्ट हम डायमेंशन बता सकते हैं। अब हमें डायमेंशन ऑफ डब्ल्यू बतानी है तो उसके लिए अगर हमें किसी तरह से Basis एलिमेंट पता चल जाए तो हम ये बता सकते हैं कि उसकी डायमेंशन कितनी होगी। Basis को हम दो तरह से कंसिडर कर सकते हैं। एक तो कर सकते हैं smallest spanning set, smallest spanning set plus linearly independent, या दूसरी तरह से largest linearly independent plus spanning. इस तरह से हम इसको दो तरह से कंसीडर कर सकते हैं। अब मान लेते हैं यहाँ पर ए जो दे रखा है वो एम एन वेक्टर स्पेस में बिलोंग करता है, जो कंडीशन में गिवन है हाइपोथेसिस में। अगर ये इसमें बिलोंग करता है तो हम इसके आइगन वैल्यूज भी निकाल सकते हैं, इस मैट्रिक्स के आइगन वैल्यूज निकाल सकते हैं और उसको निकालने के लिए हमें इवैल्यूएट करना होगा ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट, यानी कि हम यहाँ से कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकाल सकते हैं। तो मान लीजिए इसकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन कुछ इस तरह से है, जैसे x raise to the power n plus a naught x n minus one plus a one x raise to the power n minus two and so on equals to zero. ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है। अगर ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है तो कोई भी मैट्रिक्स अपने कैरी इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। यहाँ से हम लिख सकते हैं a raise to the power n plus a naught a raise to the power n minus one and so on equals to zero. अगर हम यहाँ से ए एन को लिखें तो मैं उसको लिख सकता हूँ minus of A naught a raise to the power n plus a one a raise to the power n minus two and so on. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सारे लीनियर कॉम्बिनेशन हो जाते हैं स्पैनिंग एलिमेंट के, यानी कि जो ए एन है वो स्पैनिंग एलिमेंट को यूज कर रहा है। और स्पैनिंग एलिमेंट कौन-कौन है? आई से लेकर आई, ए और ए के integral powers up to n minus one यहाँ तक। तो यहाँ से हमें ये पता चल गया है कि जो डायमेंशन है W की, W की जो डायमेंशन है वेक्टर की डायमेंशन से एक्सीड नहीं कर सकते, और वेक्टर स्पेस की जो डायमेंशन है वो आपकी एन स्क्वायर है, तो उससे ज़्यादा तो हो ही नहीं सकती है। यहाँ पर जो ऑप्शन बी दिया गया था ये तो डिस्कार्ड हो जाता है, और यहाँ से हम यहाँ पर देख सकते हैं इस लीनियर कॉम्बिनेशन में कितने एलिमेंट्स हैं, एन है। तो क्योंकि जो मैट्रिक्स ए है वो रिपीटेड होंगे, यानी कि जो स्पैनिंग एलिमेंट है, स्पैनिंग सेट है W के लिए, उसमें आइडेंटिटी है, ए है, ए स्क्वायर है, उसमें कुछ ऐसे भी मैट्रिसेस होंगे जो रिपीट होंगे और उनको हम उसके प्रीवियस लीनियर प्रीवियस मैट्रिक्स की हेल्प से उनके लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि लीनियर कॉम्बिनेशन कितने का है, एन एलिमेंट्स का है, एन एलिमेंट्स का है, मतलब स्पैनिंग में कितने एलिमेंट्स आ रहे हैं, एन आ रहे हैं। स्पैनिंग में अगर एन आ रहे हैं तो इसका मतलब हुआ कि जो W की डायमेंशन है वो एट मोस्ट एन हो सकती है। एग्जैक्ट नहीं हम उसके बारे में बता सकते, लेकिन एट मोस्ट एन हो सकते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट होगा और बाकी ऑप्शन सी और डी ये रॉन्ग होंगे।